हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Dear Friends में। हम यहाँ पर इलेक्ट्रिकल के PREVIOUS YEAR के क्वेश्चन डिस्कस कर रहे हैं। अगर आपने इससे पहले वाली वीडियोस नहीं देखी है तो यहाँ पे आई कार्ड में आपको वीडियोस मिल जाएगी, साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स और स्क्रीन एंड पे भी आपको वीडियोस मिल जाएगी। और अगर आपको और वीडियोस देखनी है तो प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हैं। तो चलिए चलते हैं आज के हमारे क्वेश्चन पे। क्वेश्चन में हमसे कहा जा रहा है what is the type of insulator use for holding the HT, जो high transmission overhead conductors on straight running of poles. तो कौन से इंसुलेटर हम यूज़ में लेते हैं हाई टेंशन जो ओवरहेड कंडक्टर्स के केस में? तो लिए जाते हैं हमारे पिन टाइप इंसुलेटर्स। अगर वेरी हाई ट्रांसमिशन लाइन की बात होती तो हम वहाँ पे यूज़ में लेते हैं पोस्ट इंसुलेटर्स। बेसिकली जो आपके पोस्ट इंसुलेटर्स होते हैं ये आपके पिन टाइप इंसुलेटर्स की तरह होते हैं, लेकिन ये कब यूज़ में लिए जाते हैं? जब very high voltage line applications के से रिलेटेड बात होती है तब आपके यूज़ में लिए जाते हैं पोस्ट इंसुलेटर्स। बात करते हैं पिन टाइप इंसुलेटर, ये कब यूज़ में लिए जाते हैं? जब आपकी बात हो रही हो 11 केवी लाइन से, तो 11 केवी वोल्टेज लाइन से रिलेटेड आपकी बात हो रही है तो वहाँ पे हम यूज लेते हैं insulator pin type insulator. Stay insulators कब यूज़ में लिए जाते हैं? स्टे जो इंसुलेटर्स हैं वो लिए जाते हैं स्टे वायर के केस में, जब हमें जो स्टार्टिंग और जो टर्मिनेटिंग एंड्स होते हैं वहाँ पे इंसुलेटर यूज़ में लेने होते हैं स्टे वायर के केस में, तब हम स्टे इंसुलेटर्स यूज़ में लेते हैं। वहीं अगर हम बात करते हैं शेकल इंसुलेटर्स की, तो शेकल इंसुलेटर्स भी स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट पे यूज़ में लेते हैं, लेकिन कब लेते हैं? जब लो और मीडियम वोल्टेज लाइन की बात हो रही होती है। आई होप सो ये सब डिफरेंस आपके सबके क्लियर हो गए होंगे। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, जो भी नेक्स्ट वीडियोस आएगी उसमें डिस्कस कर लिए जाएंगे। आज के लिए इतना ही, अब मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद।